सिंटर प्लांट तीन, जहाँ हम ब्लास्ट फर्नेस में हॉट मेटल बनाने हेतु मुख्य रॉ मटेरियल सिंटर का उत्पादन करते हैं। सिंटर बनाने के लिए हमें विभिन्न प्रकार के फाइन रॉ मटेरियल्स की आवश्यकता होती है, जैसे ore fines, flux, coke, mill scale, burnt lime और सिंटर रिटर्न। इन सभी रॉ मटेरियल को एक निश्चित अनुपात में मिक्सिंग कम नोडुलाइजिंग ड्रम में मिक्स कर सिंटर मशीन में चार्ज किया जाता है, जहां इसकी ऊपरी सतह को इग्निशन फर्नेस के माध्यम से इग्नाइट कर निचली सतह से मेन एग्जॉस्टर की सहायता से सक किया जाता है और इस प्रकार सिंटर का उत्पादन किया जाता है। सिंटर मशीन वन में इग्नाइट करने के लिए slit burner type ignition furnace लगा हुआ है, जिसमें कुल पाँच स्लिट बर्नर्स लगे हुए हैं और इसमें coke oven गैस का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इसका कैलोरीफिक वैल्यू 4200 kilo calorie per normal metre cube होता है। परंतु coke oven गैस एक जहरीली, ज्वलनशील और नेफ्थलीन जैसी गंध वाली गैस है। इस गैस में लगभग 50 percent hydrogen, 30 percent methane, 3 percent उच्च hydrocarbon, 7 percent carbon monoxide, 3 percent carbon dioxide और 7 परसेंट नाइट्रोजन होता है। व्यक्ति यदि इसके संपर्क में आ जाए तो सांस लेने में दिक्कत, जी मिचलाना, बेहोशी, यहाँ तक कि व्यक्ति की जान भी जा सकती है। इसलिए coke oven गैस का इस्तेमाल बड़ी सावधानी और सुरक्षापूर्वक करना पड़ता है। सिंटर मशीन को यदि लंबे समय के लिए बंद करना पड़े या गैस पाइपलाइन में कोई मेंटेनेंस का कार्य करना हो तो ऑफिशियली आदेश अनुसार गैस लाइन को वाटर सील करने की ज़रूरत पड़ती है, ताकि coke oven गैस को वाटर सील पॉट तक रोका जा सके और पॉट से आगे इग्निशन फर्नेस तक गैस पाइपलाइन में सुरक्षित मेंटेनेंस कार्य किया जा सके। तो चलिए सिंटर प्लांट तीन मशीन वन में वाटर सील पॉट से इग्निशन फर्नेस तक गैस पाइपलाइन को सुरक्षित मेंटेनेंस कार्य के लिए कैसे वाटर सील किया जाता है उसे जानते हैं। सर्वप्रथम सीसीआर ऑपरेटर को शिफ्ट इंचार्ज के तरफ से आदेश मिलता है कि मशीन को एक निर्धारित समय के लिए बंद करने का आदेश मिला है और गैस पाइपलाइन को वाटर सील भी करना है।
इसके बाद सीसीआर ऑपरेटर सिंटर मशीन में उपस्थित मशीन ऑपरेटर को वॉकी टॉकी के माध्यम से इसकी सूचना देता है कि सिंटर मशीन एक निर्धारित समय के लिए बंद हो रहा है और गैस पाइपलाइन को वाटर सील करना है। इधर गैस पाइपलाइन को वाटर सील करने के लिए कम से कम तीन ऑपरेटर्स की ज़रूरत होती है। इधर मशीन वन में गैस पाइपलाइन को वाटर सील करने के लिए तीन ऑपरेटर रेडी होते हैं। उधर सीसीआर में सीसीआर ऑपरेटर वर्क प्लान के अनुसार मशीन को पोजीशन कर सिंटर मशीन को एचएमआई से बंद करता है और जैसे ही फर्नेस स्लो बर्निंग में आता है, CCR operator sinter machine operator को इग्निशन बंद करने का आदेश वॉकी टॉकी में देता है। उधर मशीन ऑपरेटर मशीन लेवल चार में उपस्थित बीएमएस यानी बर्नर मैनेजमेंट सिस्टम पैनल में इग्निशन स्टॉप पुश बटन को दबाकर इग्निशन फर्नेस को बंद करता है। इधर जैसे ही ऑपरेटर इग्निशन फर्नेस का स्टॉप पुश बटन दबाता है, वैसे ही गैस पाइपलाइन का शट ऑफ वाल्व ऑटो में बंद हो जाता है और इसका एक क्लोज इंडिकेशन बीएमएस और सीसीआर के एचएमआई में आ जाता है। साथ ही मशीन ऑपरेटर भी इसकी सूचना सीसीआर ऑपरेटर को देता है कि इग्निशन ऑफ हो गया है और अब वाटर सील करने जा रहे हैं। चूँकि लाइन में coke oven गैस है, इसलिए गैस पाइपलाइन को वाटर सील करने का काम बड़े ही सावधानी एवं सुरक्षित ढंग से करना पड़ता है। वाटर सील करने के लिए सर्वप्रथम तीनों मशीन ऑपरेटर सुरक्षा का पूरा ध्यान रखकर सभी जरूरी पीपीईस का उपयोग कर साथ में सीओ मॉनिटर लेकर लेवल फोर मैनुअल वाल्व के पास पहुंचते हैं और ऑपरेटर्स द्वारा इस मैनुअल वाल्व को बंद किया जाता है।
फिर एक ऑपरेटर पाइपलाइन में गैस के मापदंड के लिए लगे तीनों इंस्ट्रूमेंटेशन वाल्व्स को बंद करता है।
इसके बाद ऑपरेटर लेवल टू में वाटर सील पॉट के नीचे पॉट के अंदर आने वाले coke oven गैस के मैनुअल वाल्व को बंद करता है। अब मशीन ऑपरेटर वॉकी टॉकी के माध्यम से सीसीआर ऑपरेटर को इसकी सूचना देकर लाइन के फ्लो कंट्रोल वाल्व और प्रेशर कंट्रोल वाल्व को 100 परसेंट खोलने को कहता है और सीसीआर ऑपरेटर द्वारा फ्लो कंट्रोल वाल्व और प्रेशर कंट्रोल वाल्व को एचएमआई से 100 परसेंट तक खोल दिया जाता है।
जैसे ही सीसीआर ऑपरेटर दोनों वाल्व को 100 परसेंट खुलने की सूचना मशीन ऑपरेटर को देता है, मशीन ऑपरेटर लेवल टू के ब्लीडर वाल्व को जो वाटर सील पॉट के ऊपर लगा हुआ है उसे खोलता है और एक ऑपरेटर लेवल फोर के ब्लीडर वाल्व को खोलता है, जो शट ऑफ वाल्व और फ्लो कंट्रोल वाल्व के बीच में लगा हुआ है। ब्लीडर वाल्व के खोलने से लाइन का गैस ऊपरी हवा में निकल जाता है। अब ऑपरेटर वाटर सील पॉट से लेकर level four manual valve gas को पूरी तरह खाली करने के लिए स्टीम पर्जिंग का कार्य शुरू करता है, जिसके लिए एक operator level two water pot के नीचे और गैस इनकमिंग वाल्व के बीच स्थित स्टीम वाल्व को खोलता है और एक operator level three pressure control valve और वाटर पॉट के बीच स्थित स्टीम वाल्व को खोलता है। 15 मिनट इंतजार के बाद ऑपरेटर लेवल फोर में गैस पाइपलाइन को हाथ लगाकर चेक करता है कि पाइपलाइन स्टीम की वजह से गर्म हो रहा है या नहीं, और कुछ समय बाद लाइन का स्टीम ब्लीडर वाल्व से बाहर निकलने लगता है। किसी कार्य क्षेत्र में सुरक्षित कार्य करने हेतु कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा 50 ppm से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ये जानने के लिए मशीन ऑपरेटर सीओ मॉनिटर की मदद से ब्लीडर वाल्व के पास का कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा चेक करता है। जब ये सुनिश्चित हो जाता है कि ब्लीडर के पास सीओ की मात्रा 50 ppm से कम है, तब ऑपरेटर द्वारा लेवल टू और लेवल थ्री के स्टीम वाल्व को बंद कर दिया जाता है और साथ ही पॉट के ड्रेन वाल्व को बंद कर दिया जाता है। इसके बाद वाटर सील पॉट में पानी भरने का कार्य शुरू करते हैं, जिसके लिए लेवल टू पॉट के ऊपर का वाटर वाल्व को खोला जाता है और पॉट के ओवरफ्लो वाल्व को भी खोला जाता है। तत्पश्चात लेवल थ्री के वाटर वाल्व को खोला जाता है, जिससे वाटर सील पॉट में पानी भरना चालू हो जाता है। ड्रेन लाइन के ड्रेनेज वाटर को चेक करने के लिए एक ऑपरेटर को मशीन बिल्डिंग के ग्राउंड लेवल में you seal drip pot के पास भेजा जाता है। एक पाँच मिनट वाटर सील पॉट में पानी भरने के बाद पॉट के ड्रेन वाल्व को खोला जाता है, जिससे drain line U seal drip pot में जमी गंदगी फ्लश होकर बाहर निकल जाता है। और जब साफ पानी बाहर निकलने लगे तो ग्राउंड लेवल ऑपरेटर ऊपर दो नंबर लेवल में खड़े ऑपरेटर को सूचित करता है। सूचना मिलते ही ऑपरेटर वाटर सील पॉट के ड्रेन वाल्व को बंद कर देता है।
वाटर सील पॉट में दो मीटर तक पानी भरने के बाद एक्सेस वाटर ओवरफ्लो होकर पॉट के बाहर निकल जाता है।
जिसे ग्राउंड फ्लोर ड्रिप पॉट के पास खड़े ऑपरेटर द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है।
जब पॉट से एक्सेस वाटर ओवरफ्लो होकर ग्राउंड लेवल ड्रिप पॉट के पास बाहर होने लगे, तब गैस पाइपलाइन का वाटर सील को कंप्लीट माना जाता है। इसके बाद लेवल तीन के पानी वाल्व को लगभग 75 प्रतिशत तक बंद कर दिया जाता है और वाटर सील की सूचना सीसीआर ऑपरेटर को दी जाती है। इस प्रकार ऑपरेशन सेक्शन की तरफ से गैस पाइपलाइन की वाटर सील कंप्लीट की जाती है। धन्यवाद।